नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश, आप देख रहे हैं geekacharya. और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको प्रॉमिस किया था कि मैं Nexus 6P में Pixel Experience custom ROM की ग्लिम्स दिखाऊंगा आपको, तो आज बात करेंगे इस वीडियो में Nexus 6P में Pixel Experience ROM की।
रोम सेटअप करने के बाद जो पहली चीज़ आप नोटिस करेंगे वो है ये always on display. Always on display के अंदर आपको टाइम दिख जाता है, डेट दिख जाती है, प्रेजेंट नोटिफिकेशन आइकन्स दिख जाते हैं और बैटरी का चार्ज लेवल इंडिकेटर नीचे सबसे नीचे दिखता है। फ़ोन को अनलॉक करते हैं। फ़ोन को अनलॉक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये होम स्क्रीन है। ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ क्योंकि दिखेगा नहीं कायदे से। ये होम स्क्रीन है, ये मेरा वॉलपेपर है। यहाँ पे आपको फिर से वही डेट दिख रहा है, प्रेजेंट टेम्परेचर दिख रहा है। ये नेविगेशन पिल है। नेविगेशन पिल पे स्वाइप अप करेंगे तो आपको रीसेंट ऐप्स दिखेंगे। रीसेंट ऐप्स में सबसे लेफ्ट में जब आप स्वाइप कर देंगे तो आपको क्लियर ऑल बटन दिखेगा। क्लियर ऑल बटन पे टैप करने पे you can remove whatever the recent applications are there presently. फिर आप एक बार पिल पे स्वाइप किया, रिसेंट ऐप्स पे आगे दोबारा स्वाइप अप करेंगे तो आपको ऐप ड्रॉअर मिल जाएगा। ऐप ड्रॉअर में सारे ऐप्स जैसे कि यूजुअली होता है वैसे हैं। आपने नोटिस किया होगा कि ये जो यहाँ पे गूगल सर्च का विजेट है और यहाँ पे सर्च विजेट है, ये परसिस्टेंट है, ये हमेशा आपको मिलेंगे थ्रू आउट। आप किसी भी स्क्रीन में होंगे आपको ये सर्च बार ज़रूर मिल जाएगा, सर्च विजेट ज़रूर मिल जाएगा। अब जो कुछ चीज़ें मैंने नोटिस की जो मुझे बहुत अच्छी लगी हैं इस पर्टिकुलर रूम में, वो ये पहला नोटिफिकेशन शेड का, ये Android Pie का ही फीचर है। नोटिफिकेशन शेड जो था उसका लुक एंड फील चेंज हो गया है। कोई ऑपरेशनल कोई फीचर इंप्रूवमेंट नहीं हुआ कि आप कोई और बेहतरीन काम कर पाओ अपने नोटिफिकेशन पैनल के साथ, पर उसका लुक एंड फील चेंज हो गया। लेकिन ये लुक मुझे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि हो सकता है कि ये नया हो, इस वजह से मुझे अच्छा लग रहा है। तो ये मुझे लुक एंड फील ज़्यादा अच्छा लगा इसका। और दूसरा है, आप इसमें गूगल ने एक डिजिटल वेलबींग इंट्रोड्यूस किया है 9 पाई के साथ। वेलबींग आपको ऑफर करता है, जैसे यहाँ पे देखिए मैंने कितना टाइम, आप आज मैंने 47 मिनट्स अपना फ़ोन यूज़ किया है। आउट ऑफ that मैंने YouTube पे इतना टाइम दिया है और फ़ोन पे इतना टाइम दिया है, टेलीग्राम पे इतना। ये सडन ये ब्रेक डाउन करके आपको बताता है कि आपने कौन से ऐप, कौन सी फीचर पे कितना टाइम अपना दिया है, कितनी बार अपने फ़ोन को अनलॉक किया है, कितने नोटिफिकेशन आपको एक दिन में रिसीव हुए हैं। दूसरा एक और डिजिटल वेलबींग का ही पार्ट है वाइंड डाउन। वाइंड डाउन में आप टाइम सेट कर दोगे और फ़ोन उसके हिसाब से ही आपको सोने के लिए तैयार कर देगा। मतलब वाइंड डाउन बेसिकली इसलिए कि आप पूरा दिन फ़ोन यूज़ कर रहे थे और अब आपको सोने जाना, it's your time to bed, तो आपका फ़ोन आपको मदद करेगा बेहतर नींद पाने में। तो वाइंड डाउन का मैंने टाइम सेट 11 बजे कर रखा है, मैं 11 बजे के आसपास सो जाता हूँ। वहाँ पे ग्रे स्केल का फीचर है, जैसे ही वाइंड डाउन शुरू होता है फ़ोन का डिस्प्ले ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा। Do not disturb, कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी अलर्ट्स नहीं आएंगी मेरे पास। नाइट लाइट मैंने शेड्यूल कर रखी है दोस्तों, ये लोकेशन सर्विस का यूज़ करता है और ये ऑटोमेटिकली सनसेट और सनराइज़ के हिसाब से नाइट लाइट को टॉगल करता रहता है। जैसे ही सनसेट होगा, जैसे ही सूरज ढलेगा बाहर, वैसे ही मेरे फ़ोन में वो जो नाइट लाइट होती है, नाइट लाइट वो येलो कलर का जो टेंट आ जाता है फ़ोन के ऊपर, डिस्प्ले के ऊपर, तो वो येलो टेंट आ जाता है। तो बस यही है डिजिटल वेलबींग का फीचर।
दूसरा एक अच्छी चीज़ इंट्रोड्यूस की है नेटवर्क सर्विसेज के अंदर, वो है प्राइवेट DNS की सर्विस। अब DNS दोस्तों होता है डोमेन नेम सिस्टम। हम जो प्रेजेंटली आप कभी Facebook या YouTube या Instagram में जाएंगे अगर, तो आप टाइप करते हैं facebook.com, youtube.com या instagram.com। अब ये जो .com है इसे डोमेन नेम कहते हैं, और डोमेन नेम जब आप कहीं एंटर करते हैं तो आप एक्चुअली एक सर्वर पे जाना चाहते हैं जहाँ पे आपका कंटेंट स्टोर है, जहाँ पे YouTube video actually store है। तो जब आप youtube.com type करते हैं तो एक्चुअली आपका youtube.com request पहले जाती है एक डोमेन नेम सर्वर के पास, वहाँ पे आपके नेटवर्क कनेक्शन को पता चलता है कि इस IP address पे जाना है, और फिर वो IP address पे जाके उस पर्टिकुलर सर्वर से कनेक्ट हो जाता है। अभी आप ये domain name server service system पे जो आपकी रिक्वेस्ट जा रही हैं उनको एनक्रिप्ट कर सकते हैं, उनको प्राइवेट कर सकते हैं। ये सिक्योरिटी इन्हांसमेंट है एक तरह से, और ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा प्राइवेट DNS का फीचर। तीसरी चीज़ जो मुझे पसंद आई है वो ये है कि अब आप यहाँ पे अपनी थीम सेलेक्ट कर सकते हैं, डार्क और लाइट। मैंने डार्क किया तो ये नोटिफिकेशन शेड डार्क हो जाएगा और ये जो ऐप लॉन्चर है अपना वो डार्क हो जाएगा। वैसे कुछ ज़्यादा है नहीं, पर <laughs> यही है जो भी है। एक और अच्छी चीज़ है जो हम डबल टैप करते थे रिसेंट ऐप्स को स्विच करने के लिए, वो अभी पिल पे पकड़ के राइट स्वाइप करेंगे तो you can toggle between recent app. जैसे मैंने वर्ड वेब खोला, अभी मैं टॉगल करना चाहता हूँ, I can just swipe and toggle, swipe and toggle, swipe and toggle, it's easier. मुझे वाइट पसंद है पर्टिकुलरली, तो मैं लाइट थीम स्विच कर लेता हूँ। फिर से ये देखिए लाइट हो गया है। तो इतनी ही फीचर इंप्रूवमेंट्स है, बाकी लुक एंड फील चेंज हुआ है। फ़ोन थोड़ा ज़्यादा स्मूथ लग रहा है मुझे अब पहले की बजाय, और क्योंकि ये 2015 का स्मार्टफोन है, 2015 का फ्लैगशिप है, तो मैं सोच रहा था कि मैं अब अपग्रेड कर लूँ। मैंने अपग्रेड मंगवा भी लिया है, एक और सर्टेन फ्लैगशिप मंगवा लिया है मैंने, पर अब मैं सोच रहा हूँ कि इसे एक साल और यूज़ कर लिया जाए। तो देखते हैं ये कब तक चलता है, और इन the mean while अगर मुझे कोई नया फीचर, नया इम्प्रूवमेंट मिलेगा, मैं आपको ज़रूर बता दूंगा फॉलो अप वीडियो में।
तो ये था मेरा एक्सपीरियंस पिक्सल एक्सपीरियंस रोम के साथ Nexus 6P smartphone में। वीडियो को लाइक करिए अगर आपको पसंद आया, कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको कौन सा फीचर Android Pie या पिक्सल एक्सपीरियंस रोम में पसंद आया है। कमेंट करके मुझे ये भी बताइए कि मैं कैसे वीडियो की क्वालिटी को इंप्रूव कर सकता हूँ, क्या चीज़ें आप बाद में देखना चाहते हैं इस वीडियो में फ्यूचर में। Share करिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और चैनल को Subscribe करिए दोस्तों, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा आपके लिए। Thank you.